नमस्कार दोस्तों, बेखौफ बेबाक डर का दूसरा नाम Rishabh pant, एक ऐसा बल्लेबाज जो कि अब गेंदबाजों के लिए खौफ का दूसरा नाम हो गया है, जिसको देखकर बड़े से बड़ा गेंदबाज उसके हाथ पांव फूलने लग जाते हैं, उसको गेंदबाजी करने में डर लगने लगता है। जैसे कि जैक लीच के साथ पहले मैच में हुआ था, उनको तो लगा था कि कहीं मेरे करियर का अंत ना हो जाए। चार ओवर में उनको साठ से ज्यादा रन मारे थे Rishabh pant ने। वहीं जैक लीच तो एक छोटा सा एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है। अब हर जो बल्लेबाज, जो हर जो गेंदबाज उनके सामने आता है, Rishabh pant उसकी ऐसी क्लास लगाते हैं कि लंका लगाते हैं कि डंका बजा देते हैं बल्ले से। तो आज फिर उन्होंने वही किया। Rishabh pant ने एक ऐसे विकेट पर जहां रोहित शर्मा उनचास, विराट कोहली जीरो, पुजारा जैसे बल्लेबाज, रहाणे जैसे बल्लेबाज रन बनाने को तरस रहे थे, परेशान हो रहे थे, रन नहीं बना पा रहे थे, उस विकेट पर Rishabh Pant, the classy Rishabh Pant ने शतक ठोक दिया और एक बार फिर से साबित कर दिया कि क्यों उन्हें एक एक्स फैक्टर बल्लेबाज कहा जाता है, क्यों उन्हें विस्फोटक और बड़ा खतरनाक बल्लेबाज कहा जाता है। साबित कर दिया Rishabh pant ने। और इस सैकड़े के साथ Rishabh pant ने कई बड़े रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिए हैं। Rishabh pant ने अट्ठासी गेंदों पर अपना अर्धशतक पूरा किया था, लेकिन उसके बाद जो उन्होंने एक्सेलरेट किया ना, उसके बाद जो डीजल गाड़ी में इंजन फिट किया, इलेक्ट्रिक इंजन, फिर तो उनकी गाड़ी ऐसी सरपट दौड़ी कि एक सौ पंद्रह गेंदों पर वो सेंचुरी तक पहुंच गए। क्या ताबड़तोड़ सेंचुरी लगाई। अब इसके बाद Rishabh pant जो है भारत के पहले विकेट कीपर ऐसे बन गए हैं, सारे विकेट कीपरों को पीछे छोड़ दिया है भारत के Rishabh pant ने। यह बहुत बड़ी बात है। भारत के पहले ऐसे विकेट कीपर बन गए हैं जिन्होंने इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और India तीनों जमीनों पर शतक लगाए हैं। इंग्लैंड में इंग्लैंड के खिलाफ, ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ और India में भी इंग्लैंड के खिलाफ शतक लगाने वाले इकलौते भारतीय विकेट कीपर बन गए हैं Rishabh pant. अब इससे ज्यादा उनकी तारीफ क्या की जाए, उनके ये आंकड़े इस बात की खुद परिचायक हैं कि Rishabh pant ने क्या करके दिखा दिया है। बड़े से बड़ा कीपर नहीं कर पाया, सैयद किरमानी नहीं कर पाए, किरण मोरे नहीं कर पाए, महेंद्र सिंह धोनी नहीं कर पाए, पार्थिव पटेल नहीं कर पाए, नयन मोंगिया नहीं कर पाए, Rishabh pant ने लेकिन वो करके दिखा दिया है। Rishabh pant भारत के पहले ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं और दुनिया के महज दूसरे ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं विकेट कीपर के तौर पर जिन्होंने इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और भारतीय सरजमी पर शतक लगाया। यह रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज विकेटकीपर एडम गिलक्रिस्ट के नाम है और अब Rishabh pant ने भी यही मुकाम हासिल कर लिया है। Rishabh pant ने आपको बता दें इस मैच में छक्का लगाकर अपना तीसरा टेस्ट शतक पूरा किया। दिलचस्प बात यह है कि pant के pant ने विदेश में अपना शतक भी इंग्लैंड के खिलाफ छक्के से ही पूरा किया था और अब पहला घरेलू शतक भी उन्होंने छक्के से ही पूरा किया है।
pant के लिए साल दो हज़ार इक्कीस अभी तक बड़ा शानदार रहा है। छह पारियों में उन्होंने चौसठ दशमलव तीन सात की औसत से पांच सौ पंद्रह रन ठोक डाले हैं और उनसे आगे इंग्लैंड के कप्तान, सिर्फ इंग्लैंड के कप्तान जो रूट हैं, जो अब तक सात सौ चौसठ रन इस साल बना चुके हैं। और इस साल Rishabh pant ने टीम India के लिए गजब की पारियां खेली हैं, मैच विनिंग पारियां खेली हैं। ऑस्ट्रेलिया में जो उन्होंने नवासी नाबाद की पारी खेली थी, उसने ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया को रौंद दिया था, ऐतिहासिक सीरीज जीत जिता दी थी, वो भी सिर्फ और सिर्फ pant की बदौलत। उससे पहले सिडनी में pant ने जो सत्तानवे रन ठोके थे, उसी पारी की बदौलत हम वो मैच बचा पाए थे। तो ऐसी एक के बाद एक मैच विनिंग ऐसी पारियां खेलते चले जा रहे हैं और बड़ी निर्णायक पारियां खेलते चले जा रहे हैं Rishabh pant, जो कि मैच को एकदम से मोड़ देती हैं, अपने बलबूते वो मैच पलट देते हैं। ऐसा ये बल्लेबाज है और इसीलिए पूरी दुनिया आज इसके सजदे में झुक गई है। एक बार फिर से आपको कैसी लगी उनकी इनिंग बताइएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।